Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे चौसठ योगिनी मंदिर के बारे में। चौसठ योगिनी मंदिर क्या है, ये आपका चर्चा में क्यों है और इसका इतिहास क्या है, आज की वीडियो में सब कुछ हम समझने वाले हैं। काफ़ी अच्छे से आपको वीडियो को पूरा देखना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, सबसे पहले समझते हैं चौसठ योगिनी मंदिर आपका चर्चा में क्यों है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि पुराने संसद भवन का डिजाइन मध्य प्रदेश के मितौली गांव में स्थित चौसठ योगिनी मंदिर से प्रेरित था। तो फ्रेंड्स, यहां पर आप देख सकते हैं कि ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा माना जा रहा है कि हमारे पुराने संसद भवन का डिजाइन चौसठ योगिनी मंदिर से प्रेरित था। इसके अलावा आपको याद रखना है चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो यह मध्य प्रदेश के मितौली गांव में स्थित है। ये चीज़ भी आप याद रखेंगे कि ये एमपी में है, ठीक है। पुराने संसद भवन को वास्तुकार एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर ने डिजाइन किया था। ये पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अक्सर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि पुराने संसद भवन के वास्तुकार कौन थे, तो पुराने संसद भवन के वास्तुकार एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर थे। इसके अलावा भव्य चौसठ योगिनी मंदिर गोलाकार है। इसमें चौसठ योगिनियों के प्रति समर्पित चौसठ कक्ष हैं। इसके मध्य में एक मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। तो यहाँ पर चौसठ योगिनी मंदिर की विशेषताओं के बारे में बताया गया है। आपको इसकी विशेषता के बारे में याद रखना है क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर से आपसे पूछ लिया जाता है। तो आपको याद रखना है कि भव्य चौसठ योगिनी मंदिर गोलाकार है। इसमें चौसठ योगिनियों के प्रति समर्पित चौसठ कक्ष भी हैं। इसके मध्य में एक मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। इसके अलावा चौसठ योगिनियां शक्तिशाली योद्धा थी तथा तंत्र व योग विद्या से संबंधित थी। इसका निर्माण तेरह सौ तेईस ईस्वी के आसपास कच्छ पखात वंश के राजा देवपाल ने करवाया था। तो इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देवपाल ने करवाया था तेरह सौ तेईस ईस्वी के आसपास। ये चीज भी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका चौसठ योगिनी मंदिर। तो यहाँ पर इसकी आपको इमेज दिखाई गई है, देखिए काफी अच्छे से। तो आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो पुराना संसद भवन था कुछ इस प्रकार से ही दिखता है। इसीलिए चौसठ योगिनी मंदिर से हमारे पुराने संसद भवन के डिजाइन को प्रेरित बताया जा रहा है। देखिए, इसी प्रकार से आपने देखा होगा। तो ये था आपका चौसठ योगिनी मंदिर। आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.